फ्रेंड्स बहुत सारे learner comment box में पूछते हैं कि is help, what help और will we help क्या है क्योंकि अक्सर newspaper में या daily conversation में इस तरह के sentences सुनने को मिलता है जैसे Sunday को class नहीं लगती है या नहीं लगी या Sunday को class नहीं लगेगी या Saturday को meeting लगती है या Saturday को meeting लगी या Saturday को meeting लगेगी तो friends अक्सर newspaper में या अपने daily conversation में is help, what help और will be help का इस्तेमाल हमें सुनने को या देखने को मिल जाता है तो आईए friends देखें कि इनका correct use क्या है Friends, is help, what help और will be help passive के structure है जिनका mini होता है लगता है, लगा या लगेगा Friends, कहीं लगता है से आप ये न समझने, appear, seem या look कहने का मतलब है friends, अगर कहना हो, मैं handsome लगता हूँ, तो ये लगना अलग है, तुम बेइमान लगते हो, ये लगना अलग है, ये दूसरी तरह का लगना है लेकिन यहाँ पर लगता है गगा या लगेगा, means रखा गया से है, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक एक जापन लिखा हुआ है, गाओं में मेला लगता है, तो friends इस sentence के लिए आप इज हेड का इस्तिमाल करेंगे, आप कहेंगे, दफ्या इज हेड इन दा वीरेज, इज हेड मी बोली जाएं, गाओं में मेला लगा, तो आप कहेंगे, दफ्या वाज हेड इन दा वीरेज, अगर यही बात फ्यूचर में कहनी हो, कि गाओं में मेला लगेगा, तो आप कहेंगे, दफ्या विल बी हेड इन दा वीरेज, तो friends, इज हेल या वाज हेल या विल बी हेल मींस ल English class is haired on Sunday अगर ये sentence पाश्ट में हो, जैसे रविवार को अग्रेजी की कलास लगी तो आप कहेंगे English class was haired on Sunday अगर ये sentence future में रहे जैसे रविवार को अग्रेजी की कलास लगेगी तो आप कहेंगे English class will be haired on Sunday friends अगर लिखा हो मेरा स्कूल सुबह में लगता है तो आप कहेंगे माई स्कूल इस हैर्ड इन दा बॉनि अगर कहना हो मेरा स्कूल संडे को लगा तो आप कहेंगे माई स्कूल वाज हैर्ड इन दा बॉनि मेरा स्कूल सुबह में लगेगा तो आप कहेंगे My school will be held in the morning आये friends, last example देखते हैं Friends, आम तोर पर is held का इस्तेमाल हम, meeting, exams, class, school, fair, seminar और marriage जैसे words के साथ करते हैं जैसे, हमारा परिक्षा मार्च में लगता है आप कहेंगे, our exam is held in March अगर आपको कहना हो कि हमारा परिक्षा मार्च में लगा यानि पांच में बोलना हो, तो आप कहेंगे, our exam was held in March अगर future में बोलना हो, तो आप will be का इस्तेमाल करेंगे Friends, अगर आपको कहना हो, सभाग कल लगेगी यानि या एक future का sentence है सभाग कल लगेगी, तो आप कहेंगे, the meeting will be held tomorrow तो Friends, उमीद करता हूँ कि आपको it held, watch held और will be held का use इस्तेमाल शांदार तरीके से समझ में आया Friends, अगर आप इन तीनों topics को शांदार तरीके से सीखे तो क्या इन सभी topics पर दो-दो sentences comment box में लिख सकते हैं ताकि मैं check करके देख सकूँ कि आपने क्या सीखा सही या गलत, right या wrong फिर मिलेंगे कुछ अच्छे lessons के साथ तब तक के लिए, bye